हरे कृष्णा। तो बहुत ही संख्या में बढ़ोतरी हो रही है वैसे यहाँ सुबह से आप लोग आते हैं और वैसे भी सुबह का समय वैदिक संस्कृति में मंत्र पाठ का होता है। तो भगवद गीता की प्राथमिक शिक्षाएं हमने देखी, जीव, ईश्वर, प्रकृति, काल और कर्म। सेकंड लेवल में भगवद गीता के विस्तृत रूप से विषय जो है उन विषयों को ज़्यादा विस्तृत रूप से हम देखेंगे। तो भगवद गीता क्यों और कैसे पढ़े, इसका अभ्यास कैसे करें, ये महत्वपूर्ण है। हाँ, क्योंकि कम से कम हम अब तक तो इतना तो हमें विश्वास हो गया है कि वेद पढ़ने चाहे, शास्त्र पढ़ने चाहे, पर कैसे पढ़े। हाँ, बहुत सारे ग्रंथ हैं। हाँ, आप सबको पता है कि बहुत सारे ग्रंथ हैं और हम बहुत सारे पढ़ नहीं सकते हैं, और इसीलिए उसका सार के रूप में भगवद गीता व्यासदेव ने, महाभारत में एक लाख श्लोक है, पर उसमें सबसे महत्वपूर्ण जो श्लोक है गीता के सात सौ श्लोक है। और भी महाभारत में बहुत सारे उपदेश भी दिए गए हैं, पर ये सर्वोत्तम शिक्षा है, इसलिए बताया गया है सर्वोपनिषदो गावो दुग्धा गोपाल नंदन पार्थो वत्स सुधीर भोक्ता दुग्धम गीतामृतम महत। सभी उपनिषद, उपनिषदों की संख्या भी बहुत सारी है, और उपनिषदों में ईश्वर का जो वर्णन है बहुत ही परोक्ष रूप से किया गया है, सीधा बात नहीं करते हैं। तो उस सब का सार, जैसे एक ग्वाला होता है, अनेक प्रकार की घास अलग अलग प्रकार की वैरायटी की गाय को खिलाता है और फिर गाय का दूध निकालता है, और गाय का दूध हम पी लेते हैं तो सब पौष्टिक तत्व हमें मिल जाते हैं। उसी प्रकार से भगवान ने ये अनेक उपनिषदों का सार जो है भगवद गीता रूपी दूध के रूप में हमें दिया है। अर्जुन भी वो पी रहा है और हमें भी पीना चाहिए। हर रोज अब स्नानम, सुबह आज स्नान किया तो हमारे एक दिन का जो मैल था वो साफ हो गया। मल निर्मोचनम पुंसाम जल स्नानम दिने दिने, पर हर रोज स्नान करना पड़ता है। सकृत गीतामृतम स्नानम, गीता में एक बार भी ठीक से स्नान कर ले तो संसार का मैल यानी कि अनेक जन्मों का जो मैल है वो दूर हो जाता है। तो इसलिए गीता अध्ययन है आवश्यक है। और गीता महात्म्य में और भी एक श्लोक आता है कि अभी सब है ना कि भाई सब पूरे भारत का एक झंडा होना चाहिए, एक गीत होना चाहिए, राष्ट्र गीत, राष्ट्र पक्षी, और ऐसे बहुत सारी वस्तु राष्ट्रीय चलती है।
तो वास्तव में राष्ट्र का एक ही शास्त्र होना चाहे, वो अभी तक हमने बनाया नहीं, वो है भगवद गीता। एक ही देव होने चाहे, देव की पुत्र, एक ही मंत्र होना चाहिए उनके नाम, और एक ही काम होना चाहिए उनका सेवा। एकम शास्त्रम देव की पुत्र गीतम, एको देवो देव की पुत्र एव, एको मंत्रस्तस्य नामानि यानि कर्मापि एकम तस्य देवस्य सेवा। तो इस प्रकार से गीता का महात्म्य कई प्रकार से बताया गया है। तो भगवद गीता अध्ययन करें उससे पहले हमें ये गीता अध्ययन से क्या लाभ होता है उसको, हालांकि क्योंकि हर पुस्तक में फलश्रुति दी गई होती है, फलश्रुति मतलब उसको पढ़ने से या सुनने से क्या लाभ होता है वो हर ग्रंथ में मिलता है। तो यहाँ पर भी है फलश्रुति, भगवान स्वयं बताते हैं, यह इदम परमं गुह्यम मद्भक्तेषु विधास्यति भक्तिं मयि परां कृत्वा मामे वेश्यत् संशयः। जो मनुष्य भक्तों को यह परम गुह्य ज्ञान देता है वह निश्चित रूप से शुद्ध भक्ति प्राप्त करता है और जीवन के अंत में मेरे पास लौट आता है। आप में से अधिकतर भक्तों ने दिसंबर में गीता वितरण में भाग लिया। इन लोगों ने दिसंबर में दो लाख मतलब रुपये कलेक्ट किए गीता वितरण से। इतना मतलब काफ़ी सारी किताबें, एवरेज अगर दो सौ रुपये भगवद गीता का गिने या दो सौ रुपया तो बड़ी पुस्तक हज़ार जितनी हो जाती है, सब लड़कों ने सब डिस्ट्रीब्यूट किया। तो ये है कि हम इस दिव्य ज्ञान को जितना वितरित करते हैं उतना ही हम योग्य बन जाते हैं भगवान की शुद्ध भक्ति प्राप्त करने के लिए। और भगवान कहते हैं कि उस व्यक्ति से अधिक मुझे और कोई प्रिय नहीं है। न त-, न च तस्मान् मनुष्येषु कश्चिन् मे प्रियकृत्तमः भविता न च मे तस्मादन्य प्रियतरो भुवि। तो वो संसार में मुझे सबसे अधिक व्यक्ति प्रिय है। तो भगवद गीता जो है उसमें पांच विषय है, इसकी भी हमने चर्चा की, जीव, ईश्वर, प्रकृति, काल और कर्म। हाँ, इसमें आपको पता है कि हम सब है, जीव है, आत्मा है। जीव यानी कि यहाँ पर वह है कि आत्मा, तीन प्रकार के शरीर होते हैं। एक स्थूल शरीर जिसको हम देख सकते हैं, सूक्ष्म शरीर मन, बुद्धि, अहंकार से बना हुआ है, ग्रॉस बॉडी, सटल बॉडी, और तीसरा है आत्मा। हम आत्मा है पर ये कवर है। जैसे अभी हमने हमारे शरीर के ऊपर दो कवर कम से कम सबने धारण किए हैं, एक शर्ट है और इसके ऊपर एक जैकेट है। हाँ, सबने दो शरीर और धारण कर लिए हैं इस शरीर के ऊपर भी, स्थूल शरीर के ऊपर ही। तो आत्मा के ऊपर भी दो शरीर हैं, एक सूक्ष्म शरीर है और एक स्थूल शरीर है। और हम उसके सुख दुख को अपना ही सुख दुख गिनते हैं और उससे संबंधित लोग हैं उसको ही अपना सगे संबंधी समझते हैं। वास्तव में ऐसा कोई संबंध है नहीं, पर हम उसी प्रकार से गिनते हैं। फिर दूसरा जो तत्व है ईश्वर, सब वस्तुओं का नियंत्रक। कोई भी इतना तो समझ ही सकता है कि कोई शक्ति तो है।
पर ये शक्ति क्या है इसकी समझ किसी को नहीं है। विज्ञान भी मानता है कि कोई शक्ति है, इसलिए तो वहाँ शक्तियों की चर्चा चलती, गुरुत्वाकर्षण की शक्ति, मैग्नेटिक एनर्जी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी, तो अनेक प्रकार की शक्तियों की चर्चा करते हैं, पर शक्तियों को धारण करने वाला कौन है, उसको कौन चलाता है, कौन नियंत्रित करता है, वो पता नहीं है। तो वो ईश्वर है जो सर्वव्यापी है, सर्वज्ञ है और सर्वनियंत्रक है और हर जगह पर वो उपस्थित है, और फिर भी उनके, उनका दिव्य अपना शरीर भी है। हाँ? तो उन और उनका शास्त्रों में जो नाम दिया गया है, रूप दिया गया है, वो है श्याम सुंदर। और फिर उन्हीं के अनेक अवतार होते हैं, हाँ, जो विभिन्न रूपों में इस संसार में प्रकट होते हैं, अनेक लीलाएं करते हैं, और वो हमारे मित्र की भांति है। जैसे एक यहाँ पर पक्षी दो बैठे हैं, तो उसी प्रकार से दो पक्षी हैं, एक आत्मा और दूसरा परमात्मा। हम लोग है फल खाते हैं, इसीलिए हमें कभी फल मीठा लगता है, कभी खट्टा लगता है, पर भगवान वो फल खाते नहीं है। और हम अगर अपने मित्र की ओर देखेंगे तो हम सब चिंताओं से मुक्त हो जाएंगे। तीसरा टॉपिक हमने देखा प्रकृति, यानी कि ये संसार क्या है और संसार से परे दूसरा संसार क्या है, क्योंकि हमें इसी संसार की अनुभूति है। विज्ञान में नेशनल जियोग्राफी, डिस्कवरी चैनल इत्यादि पर जाएंगे तो सब दिखाएंगे कि अलग-अलग जगह दिखाएंगे, और समुद्र, नदियाँ, पहाड़, वहाँ पर क्या लोग क्या करते हैं। और फिर कुछ लोग हैं चंद्रमा या मंगल या स्पेस में जाकर ढूंढना चाहते हैं कि संसार क्या है। हालांकि हम बहुत छोटी सी जगह में हैं, हाँ, और बहुत सारा विशाल ब्रह्मांड है, उसके बारे में नहीं जानते। पर भगवान ने शास्त्रों में ये संसार भी क्या है और उससे परे दिव्य संसार क्या है उसको भी बता दिया है, हाँ? कर्म के बारे में भी चर्चा, और ये प्रकृति है तीन गुणों के द्वारा, सत्वगुण, रजोगुण और तमोगुण, तीनों द्वारा नियंत्रित होती है। संसार की हर वस्तु तीन गुणों से ही बनी है, चाहे हमारे कपड़े हो, खाना हो, हर वस्तु सूक्ष्म वस्तु ये भी हमारी तप, श्रद्धा, वाणी, सब कुछ तीन गुणों से प्रभावित होता है। हाँ, तो सत्वगुण उसमें सबसे अच्छा है, क्योंकि सत्वगुण में ही ज्ञान प्राप्त करने की जिज्ञासा होती है और व्यक्ति सही वस्तु, अपने वस्तु को सही रूप में जान सकता है। तो सत्वगुण है, इसलिए अति आवश्यक है। फिर हमने काल की चर्चा किया, शास्त्रों में है काल की गिनती सेकंड के मतलब हजार या दस हजार भाग से लेकर युगों तक गिनती की गई है। हाँ, पर हम सबको भी जो भी समय मिला है वो भगवान की शक्ति है, इसका सदुपयोग नहीं करते हैं तो अंत में काल के रूप में हर वस्तु नष्ट हो जाती है। और फिर हमने चर्चा किया था कर्म, अच्छा कर्म, बुरा कर्म, पाप कर्म क्या होता है, पुण्य कर्म क्या होता है, कर्म का फल कैसे मिलता है, कर्म के चक्र से कैसे मुक्त होना है, ये सब चर्चाएं भी हमने की।
तो भगवद गीता समझने की योग्यता जो बताई गई है, भगवद गीता में भगवान कहते हैं एवं परंपरा प्राप्तम इमं राजर्षयो विदुः, कि भगवद गीता जो है उसको समझने का पहला तरीका है कि परंपरा से इस ज्ञान को प्राप्त करना। परंपरा यानी कि जैसे हमारे कुटुंब में परंपराएं होती है, जैसे हम कहते हैं ये तो हमारी परंपरा है, हाँ, भाई आपके पिताजी, उसके पिताजी, उसके पिताजी जो करते आए हैं, तो उसी प्रकार से गुरु और शिष्य की परंपरा होती है। हाँ, तो भगवान ने जो ज्ञान दिया उनके बाद किसी और को ज्ञान मिला, उसके बाद और किसी को ज्ञान मिला, तो इस प्रकार से राजर्षियों की परंपरा होती है, देवर्षियों की परंपरा भी होती है। हाँ, व्यासदेव ने भगवद गीता लिखा तो वो देवर्षियों की परंपरा है। अर्जुन ने फिर ज्ञान लिया, अर्जुन ने अपने पुत्र को भी बताया। हाँ, हालांकि वो दीक्षा नहीं देते पर ज्ञान तो देते अपने पुत्रों को, जैसे ऋषभदेव ने अपने पुत्र को दिया, तो उस प्रकार से राजर्षियों की परंपरा भी है और देवर्षियों की परंपरा भी है। पर इस परंपरा में होने के बाद भी जरूरी है भक्तों से में सखा चेती, भगवान के भक्त और सखा बने बिना कोई इस ज्ञान को नहीं समझ सकता। भारत में सबके घर में गीता है और कुछ लोग पढ़ते भी हैं, पर कई लोग नहीं समझ पाते। कारण है कि वो भक्ति की दृष्टि से उसको समझने का प्रयास नहीं करते हैं, और कई लोग पढ़ते हैं तो साधना साथ में नहीं करते हैं। भगवद गीता में जो मार्ग बताया गया है उसको समझने का मार्ग बताया गया है, सततम कीर्तयन्तो माम, आ, तो आ, पत्रम पुष्पम फलम तो यम, आ, कि इस प्रकार से प्रेम से भगवान की सेवा करना, तो ये सब वस्तुएं किए बिना सिर्फ लोग पढ़ते रहेंगे। सात सौ श्लोक भी याद कर लेते हैं, हाँ, वो कंपटीशन होते गीता के जैसे नेशनल लेवल पर, तो उसमें कई बच्चे हैं तो पूरा गीता याद कर लेते हैं, हाँ, पर उनको अगर पूछा गया एक लड़की को कि भाई गीता का सार क्या है, तो कहा कि मानव सेवा ही गीता का सार है। तो पूरी गीता याद करने के बाद भी वो समझ नहीं पाई कि गीता हकीकत में क्या कहती है, हाँ, तो उसको अवार्ड भी मिला पर वो समझ नहीं पाते हैं। तो ये प्रसिद्ध भगवद गीता का पहला श्लोक है। धृतराष्ट्र की तरह हम अगर गीता को सुनते हैं तो हम समझ नहीं पाते हैं। हाँ, धृतराष्ट्र को बहुत जिज्ञासा थी, हाँ, इसलिए प्रश्न करता है ना, तो सिर्फ प्रश्न करने से भी कोई गीता नहीं समझ पाएगा। हाँ, धृतराष्ट्र बार बार प्रश्न करता है। हाँ, पहला ही प्रश्न उसने क्या किया, मामका पांडवाश्चैव किम कुरुत संजय, मेरे और पांडव के पुत्रों ने युद्ध भूमि जो है धर्मक्षेत्र कुरुक्षेत्र में इकट्ठे होकर क्या किया, युद्ध की इच्छा से इकट्ठे होकर उन्होंने क्या किया ना? आप मेरे पीछे पीछे श्लोक बोल सकते हैं। धृतराष्ट्र उवाच धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेतायुत्सवः मामकः पाण्डवाश्चैव किमकुर्वत संजय।
तो आपको गीता के श्लोक याद करना है तो उसका तरीका है, सिंपल तरीका है, उसको बार बार पढ़ना। हाँ, तो जनरली तरीका क्या है कि पहली लाइन बोलेंगे एक बार, जो गुरु है वो एक बार बोलते हैं, फिर शिष्य को दो बार बोलने, फिर दूसरी लाइन बोलेंगे आपको फिर दो बार रिपीट करनी, तीसरी चौथी ऐसे दो बार रिपीट करेंगे। फिर एक साथ वो दो लाइन बोलेंगे, धर्म क्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेतायुत्सवः, फिर वापस उसको दो बार रिपीट करने, और वो भी बिना देखे, सुनकर ही। देखेंगे तो जल्दी याद नहीं होगा, क्योंकि सुनने में तो आपको याद रखना ही है, सुनना फोकस आपका बहुत ज़्यादा रहेगा। हाँ, तो जिन बच्चों को भी अगर बचपन में सिखाना है गीता या याद करवाना है, बिना देखे ही याद करवाना, तो जल्दी याद करेंगे। हाँ, और फिर इस प्रकार से पूरा श्लोक भी वो बोलेंगे फिर, तो पाँच मिनट में एक श्लोक ऐसे याद हो गया, फिर दूसरा श्लोक, तीसरा श्लोक, ऐसे करके दस श्लोक पहले करवाते हैं, तो एक आध हफ्ते में व्यक्ति आराम से दस श्लोक याद कर लेता है। और फिर वापस दूसरे दस श्लोक लेते हैं, तो हर श्लोक में वैसे साढ़े दस श्लोक याद करते हैं, ग्यारहवें श्लोक का भी आधा भाग याद कर लेते हैं, ताकि जब, क्योंकि जब पचास श्लोक इकट्ठे हो जाएंगे तो हर दस दस का जो एक ग्रुप बना तो उसमें उसके बाद कौन सा आता है वो भी लिंक हो जाता है, आगे वाला भी आधा कर लिया उसके साथ याद, तो पता है कि दस के बाद आगे ये शुरुआत होती है, क्योंकि एक बार शुरुआत हो जाती तो फिर तो आपकी कहानी गीत की तरह वो चलता रहता है। तो इस प्रकार से छः महीने भी कोई मेहनत करे ना, हर रोज आधा घंटा पूरी गीता याद कर सकता है। हाँ, प्रैक्टिस इस पे चाहिए, हर रोज़ की प्रैक्टिस चाहिए। तो कई बच्चे करते हैं याद, हमारे नंदग्राम में भी कई बच्चों ने काफ़ी सारी गीता, कई लोगों ने पूरी गीता भी याद किया है, कई भक्तों के बच्चों ने भी। पर शुरुआत में मैंने, मैं वो आपको प्रिंट आउट एक भेज दूंगा, उसमें हमने सोलह श्लोक रखे हैं कि कम से कम गीता के सोलह श्लोक याद करना है। ये हर चैप्टर में से एक एक श्लोक लिया, और फिर अब सेकंड लेवल में एक सौ आठ श्लोक आप याद कर सकते हैं। हाँ, फिर थर्ड लेवल में फिर आप और डिटेल में जा सकते हैं, पर कम से कम पहले तो सोलह श्लोक याद कर लो जो सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है। फिर ज़्यादा आपको जाना है तो एक सौ आठ श्लोक कम से कम याद करो। हाँ, तो ये भी प्रैक्टिस है, वो कर सकते हैं। तो मैं वो प्रिंट आउट भेज दूंगा, वो आप हैं हर रोज़ जब यहाँ संडे क्लास होती है तो सब एक साथ उसका पाठ करो, तो कुछ हफ्तों में आप सबको याद हो जाएगा। दो बार पाठ हो जाएगा मान लीजिए शुरुआत में और एंड एंड में, तो आपको याद हो जाएंगे।
तो अर्जुन ने, संजय ने प्रश्न पूछा कि गीता का तो मतलब आपको थोड़ा इतिहास बता दूं तो क्या है कि व्यासदेव आए और ये महाभारत युद्ध निश्चित हो गया था। तो धृतराष्ट्र को कहा कि धृतराष्ट्र की बहुत जिज्ञासा थी कि युद्ध में क्या होगा। तो व्यासदेव ने कहा कि मैं तुम्हें ऐसी दृष्टि प्रदान कर सकता हूँ कि जिससे तुम युद्ध की सब घटनाओं से अवगत हो जाओगे। तो कहा कि मैं नहीं चाहता हूँ कि अपने अंतिम दिनों में अपने आंखों से या इन लोगों को मरते हुए देखने का, ये मेरा सेक्रेटरी है संजय, उनको आप दे दीजिए। संजय भी व्यासदेव का शिष्य है। तो व्यासदेव ने उनको एक दृष्टि प्रदान की, इसको दिव्य दृष्टि कहते हैं कि ऐसे आंखें, आंखें तो नहीं कह सकते एग्जैक्टली, क्योंकि वो आंखों से वहां ऐसे नहीं देख रहा था कि कैमरा की तरह, उसके हृदय में ही सब वस्तु प्रकाशित हो जाती है। एक ही जगह का नहीं, जो कैमरा क्या होता है एक ही जगह पर फोकस करता है ना। पूरे युद्ध में जहां भी जो भी घटनाएं हो रही है या लोग अपने कैंप में भी, शिविर में भी क्या क्या आपस में चर्चाएं कर रहे हैं, उन सबसे वो अवगत हो जाता था। हाँ, तो ये कोई कैमरा की दृष्टि से भी परे का विजन है, उसके हृदय में सब वस्तुओं का प्रकाश हो जाता है ज्ञान का। तो युद्ध में संजय भी चला जाता है और दस दिन युद्ध में वो भी रहता है। हाँ, ये कम लोगों को पता होगा। और दसवें दिन है भीष्म पिता है घायल होकर बाणशैया पर लेट जाते हैं। तब संजय वापस लौटता है। और अभी तक तो संजय वैसे मा, मारा जाता क्योंकि वो इतना बड़ा योद्धा नहीं था, पर व्यासदेव की कृपा से वो अभी तक बचा रहा, क्योंकि वो भी कौरवों के पक्ष से ही लड़ रहा था। हाँ? और वो वापस आता है और फिर तब धृतराष्ट्र कहता है कि मुझे पहले दिन से क्या हो रहा है सब बताओ। तो उसने जैसे यहाँ पर है किम अकुर्वत संजय, क्या किया था, भूतकाल में प्रश्न है, उन लोगों ने क्या किया था, मतलब दसवें दिन का पहले क्या हुआ वहां से शुरुआत करो। तो संजय फिर वो पहले दिन से, क्योंकि संजय भी वहां प्रत्यक्ष आंखों से तो सब कुछ नहीं देख रहा, पर वो दिव्य दृष्टि के कारण वो सब घटनाएं, क्योंकि अब अर्जुन और कृष्ण के बीच में जो गीता बीच में चल रही युद्ध के मैदान में, अब दूर कहीं मैदान में दो लोग बातें करते तो सुनाई देता है, नहीं सुनाई देता, तो किसी को नहीं सुनाई दे रही थी, पर संजय को पता था क्योंकि वो दिव्य दृष्टि के कारण उसको पता था, तो वो सब बताना शुरू करता है। तो यहाँ पर है वो कहते हैं मामका पांडवा। जब हम लोगों को पूछते हैं कि कौरव कितने हैं, हाँ, तो लोग क्या बोलेंगे, कौरव कितने हैं, सौ। कौरव किसको कहते हैं, कुरु के वंशजों को कौरव कहते हैं। तो जितने भी कुरु नाम के राजा हुए उसके वंश में जो भी आए वो सब कौरव है, मतलब चाहे धृतराष्ट्र हो, पांडव हो, सब पांच पांडव है, वो सब कौरव है।
पर प्रसिद्ध कौन हुए? ये सौ लोगों को ही कौरव। तो यही मतलब क्योंकि धृतराष्ट्र ये समय का मेरे पुत्र ही उनके इस टाइटल के लिए योग्य है, तो कौरव उनका नाम हो गया। हाँ हाँ, जैसे हमारे भारत में है गांधी सरनेम लगा देते हैं। <laughs> गांधी के साथ, महात्मा गांधी के साथ मोहनदास करमचंद गांधी जो है उनके साथ राहुल गांधी का या बाकी कई लोगों का कोई संबंध ही नहीं है। हाँ, इंदिरा गांधी का भी कोई उसके साथ संबंध नहीं है, वो उसकी पुत्री नहीं है। और उनका जो विवाह हुआ फिरोज, वो पारसी था, खेंडी उसकी सरनेम थे, खेंडी, गांधी नहीं। पर उसने वो सरनेम एडप्ट कर लिया और सरनेम लगा दिया, और लोग मानते हैं कि ये गांधी के वंशज ही है और उसी के नाम पर उनको मत मिलते रहते हैं। तो इन्होंने अपना कौरव लगा दिया। <laughs> तो ये पहले से होता आया है। और ऐसे धृतराष्ट्र, राष्ट्र में जो आसक्त, धृत मतलब पकड़ा हुआ, हाँ, तो जो राष्ट्र के प्रति बहुत आसक्त है अपने की प्रॉपर्टी, संपत्ति के प्रति, ऐसा व्यक्ति धृतराष्ट्र कह, उसको कहते हैं। ऐसे व्यक्ति की आसक्ति इतनी है कि गीता भी सुन ले तो भी उसको ज्ञान नहीं होता है। हाँ? तो जब व्यक्ति आसक्ति छोड़ता है तभी तो उसको ज्ञान अंदर तक जाता है। हाँ? और ऐसा व्यक्ति हमेशा क्या करता है, मेरा और पराया ऐसा भेद करता है, माम का पांडवा, हम मेरा और तेरा। हाँ? तो इसीलिए युद्ध की इच्छा से इकट्ठे हुए। और यहाँ पर उसको डर था कि कुरुक्षेत्र जो है धर्म क्षेत्र है। कुरुक्षेत्र में कुरु राजा ने यज्ञ किए थे, हल जोते थे, और वो चाहत, फिर इंद्र ने वरदान दिया था कि इस भूमि पर जो भी यज्ञ करेंगे, कोई भी धार्मिक क्रिया करेंगे तो उसको स्वर्ग प्राप्ति होगी। और वहाँ पर परशुराम जी हैं, उन्होंने जब क्षत्रियों को मारा थे तो उनके खून से पांच कुंड बनाए। तो वो आ, भी एक घटना है, तो वहाँ खून, खून के कुंड बन गए थे पांच। और पवित्र स्थल है कुरुक्षेत्र, क्योंकि इंद्र का विशेष उसमें आशीर्वाद है कि वहाँ पर जाकर धार्मिक क्रिया करने वालों को स्वर्ग का लाभ मिलेगा। तो वहाँ पर लोग इकट्ठे होते थे, तो धृतराष्ट्र को डर था कि मेरे बच्चों का मन ना बदल जाए। मन कई बार शराबी भी मंदिर जाता है तो विचार करता है कि अब तो छोड़ देना है। हाँ, वो जो होता है ना, आप लोग भी जब मंदिर जाते तो कुछ आपकी आदतों को विचार आता है कि भाई अब भगवान के सामने अभी तो छोड़ देना है। तो हमारे बेटे अगर बदल जाएंगे कि चलो युद्ध नहीं करना, इतनी बड़ी सेना भी सामने आ गई है, पांच गांव इनको दे देते हैं। हाँ? और दूसरा ये था कि हो सकता है कौरव है, पांडवों ने विचार बदल लिया, कितना बड़ा युद्ध, जैसे अभी अर्जुन बोलने वाला है कि कौरव पांडवों ने विचार कर लिया होगा कि कितनी ये लड़ाई क्यों करनी है, हम लोग है कहीं और जाकर रहेंगे और भिक्षा मांग कर चला लेंगे। तो उसको ये दोनों जिज्ञासाएं थी कि हकीकत में हुआ क्या, और फाइटिंग हो तो पता है कि दस दिन युद्ध हुआ, पर एग्जैक्टली क्या माइंडसेट सबका रहा वो जानने की उसकी इच्छा है। और फिर वो बताता है कि दुर्योधन है गुरु के पास जाता है, द्रोणाचार्य के पास जाता है और सब कहता है कि आप देखिए व्यूह रचना, आपके ही शिष्य जो है धृष्टद्युम्न, उन्होंने व्यूह रचना की है और आपकी व्यूह रचना है। धृष्टद्युम्न है वो द्रोणाचार्य का शिष्य था और पांड पांड ये द्रुपद का पुत्र था, द्रौपदी का भाई था। और द्रुपद ने मतलब बड़ी लंबी कहानी है, दोनों मतलब द्रोणाचार्य और द्रुपद है गुरुकुल में मित्र थे और कहा कि जब मैं राजा बन जाऊंगा तब तुम्हें आधा राज्य दूंगा, ऐसा द्रुपद ने कहा। फिर द्रोणाचार्य के पास खाने पीने का कुछ था, मतलब जब वो गृहस्थ बन गए तो बहुत गरीब थे, तो गाय मांगने के लिए द्रुपद के पास चले गए तो कहा द्रुपद ने अपमान कर लिया कि हमारी तो और तुम्हारी मित्र मित्रता नहीं हो सकती है, तुम तो गरीब ब्राह्मण हो, मैं राजा हूँ। तो द्रोणाचार्य ढूंढ रहे थे कि अभी इसका बदला लेना चाहिए मुझे। फिर इसलिए वो हस्तिनापुर में आते हैं और राज परिवार के बच्चों को तैयार करते हैं। फिर कौरवों को पहले तो बेचते हैं, तो कौरव द्रुपद के सामने हार जाते हैं, फिर पांच पांडवों को बेचते हैं और वो द्रुपद को पकड़ कर ले आते हैं। तब है द्रोणाचार्य आधा राज्य ले लेते हैं, आधा द्रुपद को देते हैं। तो द्रुपद तब चाहता था कि अब इसका बदला लेना है और उसने एक यज्ञ किया जिसमें द्रौपदी और धृष्टद्युम्न दोनों जन्मे उस यज्ञ से। और उस द्रुपद धृष्टद्युम्न है वो इसी मंत्रों से जन्मा था कि वो आगे जाकर है द्रोणाचार्य का वध करेगा। फिर भी जब धृष्टद्युम्न जन्मा और बड़ा हुआ थोड़ा, तो गुरुकुल में उन्होंने द्रोणाचार्य के पास ही भेजा। और ब्राह्मण इतने उदार होते थे कि कोई भी विद्या के लिए आए तो उनको सिखाते थे, योग्य अगर है शिष्य। हालांकि द्रोणाचार्य ने एकलव्य को नहीं सिखाया क्योंकि वो ये अयोग्य शिष्य था, तो इसलिए वो रिजेक्ट कर दिया, पर उन्होंने धृष्टद्युम्न को सिखाया और बाद में धृष्टद्युम्न ने ही द्रोणाचार्य का वध भी किया। तो इसलिए जो दुर्योधन है सब जाकर राजनीति बताता है कि अब अब आप लोग पक्षपात मत करना, क्योंकि द्रोणाचार्य और भीष्म के लिए सबसे प्रिय अर्जुन था, तो आप लोग अब पक्षपात नहीं करना क्योंकि अभी तो युद्ध है, उसमें कोई पक्षपात नहीं चलेगा। फिर है भीष्म पिता शंख बजाते हैं और फिर भगवान और सब लोग वहां शंख बजाते हैं। तो भगवान के शंख का नाम है पांचजन्य और अर्जुन के शंख का नाम है देवदत्त। ये शंख बजे तब वर्णन है गीता में कि जो कौरव के है हृदयानी व्यदारयन, हाँ, कि उनके हृदय है कांपने लगे, ऐसा ध्वनि हुआ। पंचजन्य नाम का एक पंचजन्य नाम का एक राक्षस होता है कि जो समुद्र में रहता था प्रभास के ना, प्रभास में, और वो जो संदीपनी मुनि के पुत्र को खा गया था और भगवान उसको ढूँढने जाते हैं और तब वो राक्षस शंख के अंदर रहता था, तो भगवान उस असुर को मारते हैं और उस शंख को प्राप्त कर लेते हैं पंचजन्य। हालांकि भगवान के लिए वो शंख उनका नित्य है, पर इस लीला लीला में होता है कि वो उनको प्राप्त हुआ और अर्जुन को भी ये जो रथ है अग्नि के द्वारा दिया गया था। तो अर्जुन है तब कहता है कि अब हमारा मेरा जो रथ है उसको दोनों सेनाओं के बीच में ले लो, मैं देखना चाहता हूँ कि दोनों और कौन कौन आए हैं। फिर अर्जुन है बहुत सारे, मतलब अर्जुन को सब दोनों साइड में देखते हैं और भगवान है उसका रथ है द्रोणाचार्य भीष्म जहाँ खड़े थे उसके सामने लेकर ही जाते हैं और उसको देखकर है, क्योंकि ये युद्ध एक फाइनल वॉर था, पहले भी युद्ध बहुत सारे, इवन भीष्म द्रोणाचार्य के साथ खांडव ये विराट राजा की जब गाय चुरा लिया था तब भी ये सब लोग आए थे और अर्जुन के साथ युद्ध हुआ था, पर उसमें मारने का नहीं था, सबको उन्होंने मूर्छित कर दिया और छोड़ दिया। पर ये अंतिम युद्ध था, उसमें निर्णय होगा कि या जिएंगे या मरेंगे। तो अर्जुन के फिर शरीर में बहुत प्रकार के भाव प्रकट होते हैं, हाँ, रोंगटे खड़े हो जाते हैं, गांडीव गिर जाता है, दुखी दुखी हो जाता है कि क्या मैं करने आ गया हूँ, ऐसा हमें ऐसा तो क्या लोभ हो गया है, क्या आ गया है कि हम लोग इनको मारने के लिए आ गए हैं। हाँ, जिनकी पूजा की जाती है, हाँ, जिनके साथ वाक युद्ध भी नहीं किया जाता है, हाँ, उनको आप है मारने के लिए। और पहले तो मारना मतलब क्या, हथियारों से मारा जाता था, बहुत खतरनाक होता है। हाँ, गोली से मारना तो मतलब व्यक्ति तुरंत मर जाता है, पर हथियारों में तो तुरंत मरते नहीं ना, तो तलवार या गदा से मार देते तो मतलब खून और बहुत भयंकर दृश्य होता है। तो ये सब कल्पना करके ही अर्जुन है दुखी दुखी हो गया और फिर युद्ध नहीं करने के लिए बहुत प्रकार के तर्क देता है। उसमें से पहला अर्जुन का तर्क है कि इस युद्ध में लाभ क्या मिलेगा हमें, युद्ध में तो प्रायः सभी लोग मारे जाएंगे और फिर हम युद्ध का विजय का महोत्सव मनाएंगे तो आमंत्रण किसको देंगे? हाँ, आमंत्रण देने के लिए भी कंकुतरी आपको बांटनी है तो कुछ तो लोग तो होने चाहिए। हाँ, सब लोग आपस में चले मर मारे जाएंगे, मतलब तो आ, उनकी सेना के लोग, उनके जितने भी सगे संबंधी प्रायः सब लोग तो युद्ध में आ गए थे। हाँ, चाचा मामा ताऊ भाई भतीजे जितने भी सगे संबंधी सब यहाँ पर उपस्थित थे।
तो फिर हमें सुख कैसे मिलेगा? प्रभुपाद जी कहते हैं कि संसार में भी सब लोग अर्जुन की तरह ही विचार करते हैं, वो भगवान का क्या सुख मिलेगा उसका विचार नहीं करते, मुझे क्या मिलेगा उसी का विचार करते हैं। हाँ, मैं भी मंदिर जाता तो मुझे क्या उसमें लाभ मिलेगा, हाँ, यही विचार करते हैं। हाँ, तो मैं माला करता हूँ मुझे क्या फायदा होगा, हाँ, भगवान का कोई विचार नहीं करता है। तो ये अर्जुन का तर्क था। दूसरा अर्जुन का तर्क था करुणा, कि अर्जुन है वो भक्त था और भक्त है किसी भी जीव की हिंसा नहीं करना चाहता है। तो एक तो ये गुण था, और दूसरा उसको लगा कि बेचारे जो सैनिक है उसका क्या दोष है, चाहे हमारे पक्ष में है या कौरवों के पक्ष में है, इनको तो कुछ पगार मिलता है, हाँ, सैनिकों को कुछ, कुछ ना कुछ वेतन मिलता है, इसलिए आ गए, और वो तो सब अनाथ हो जाएंगे, उनके घर वाले मतलब उनकी पत्नी बच्चे सब अनाथ हो जाएंगे, तो हम लोगों को तो राज्य भी मिल जाएगा, पर इन लोगों को क्या मिलेगा। तो ये विचार मारे जाएंगे। तो करुणा से अभिभूत हो जाएगा कि ये करुणा, आ, उसको दया आई सबके ऊपर। तो इस संसार में भी हमें कई लोगों के ऊपर दया आती है, कोई गरीब है, कोई बीमार है, तो हर जो सज्जन व्यक्ति है उसमें दया होती है। पर हमारी दया की भी एक सीमा होती है। वास्तविक प्रभुपाद जी कहते हैं कि दया है आत्मा के लिए होना चाहिए, शरीर के लिए दिया, दया जो कोई करे तो उसमें हमेशा भेदभाव होते हैं। जैसे व्यक्ति गरीब व्यक्ति के ऊपर दया करके उसको कहता है कि ठीक है ठीक है, हाँ, जैसे मदर टेरेसा है, गरीबों को लेकर हॉस्पिटल में आ गए और फिर उसको मांसाहार भी करवाया, तो एक के ऊपर दया करे पर दूसरों को मार भी रहे हैं। यहाँ दया सार्वत्रिक नहीं होती है, एक के ऊपर दया करते तो दूसरों को मारते भी हैं। हाँ, जैसे कुछ लोग हैं अपने परिवार को पालन करने के लिए दूसरे परिवार को खत्म भी करते हैं, लूटते भी हैं। हाँ, तो यहाँ की जो करुणा है और जो है वो शरीर तक ही करुणा सीमित है, यहाँ की करुणा शरीर तक ही सीमित है, आत्मा को उद्धार करने का कोई विचार नहीं है। और इसलिए दया का पूरा लाभ भारत में 30 लाख संस्थाएं हैं, एनजीओ, अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन जो समाज सेवा में लगी है, फिर भी समाज की स्थिति कोई ज़्यादा सुधरी नहीं है, परिवर्तन नहीं हो रहा है। और ऐसी दया में भी हमारी मर्यादाएं भी आ जाती है। हाँ, हम किसी को मदद करना चाहे तो हमारे पास भी रिसोर्सेज ऐसा नहीं कि हम सब कुछ दे सकते हैं। हाँ, सबको कपड़े दे सकते हैं, सबको खाना दे सकते हैं, सबको दवाइयाँ दे सकते हैं। और मूल उसका कारण क्या है दुखों का, वो हम नहीं जानते हैं ना। जैसे कोई बेहोश हो गया तो आपको लगे कि भाई इसको हम इलेक्ट्रिक शॉक देंगे, जैसे डॉक्टर है ना इलेक्ट्रिक शॉक देते हैं तो व्यक्ति है वापस होगा, हृदय बंद हो गया तो चालू होने हो जाता है। तो आपको पता नहीं है, आप एक इसका हृदय बंद हो गया, चलो इसको इलेक्ट्रिक शॉक देते हैं तो चालू हो जाएगा। हाँ, नहीं मरा होगा तो भी मर जाएगा। तो दया के लिए हमें कारण जानना जरूरी है कि भाई दुखी क्यों है।
और दुखों का कारण जानकर फिर उसका उपाय जानना पड़ेगा। हाँ, सिर्फ हम किसी को मदद करते हैं उससे लाभ नहीं हो जाता है, क्योंकि हर व्यक्ति को अपने कर्म का फल तो भोगना ही पड़ता है। हाँ, तो मूल कारण जब जान लेंगे कि हमारे दुखों का कारण क्या है, तब हम उसकी वास्तव में मदद कर पाएंगे। हाँ, तो आप जो पुस्तक वितरण करते हैं उससे लोगों की वास्तविक मदद हो रही है, क्योंकि जब तक जन्म मृत्यु का चक्र है तब तक दुख आते रहेंगे। उससे बचे, बचने का जब तक उपाय नहीं करेगा तब तक दया कितनी भी संसार में की जाए, 30 लाख की जगह पर हर घर में एक संस्था बन जाए, हर घर एक हॉस्पिटल बन जाए, तो भी पेशेंट कम नहीं होंगे। हर घर में एक एक डॉक्टर हो तो भी बीमारियां नहीं खत्म होंगी। हाँ। फिर अर्जुन का दूसरा विचार था कि गुरुजनों को मारने में पाप लगेगा। स्वाभाविक है, किसी को भी मारने में पाप है, यहाँ तो गुरु है और इतने वरिष्ठ लोग हैं, धार्मिक लोग हैं, उनको मारने में पाप लगेगा। पर प्रभुपाद लिखते हैं कि आतताइयों को मारने में पाप नहीं लगता है। हाँ? उस पर फिर भगवान कहते हैं, प्रभुपाद लिखते हैं कि आतताई जैसे कि किसी को विष देता है, संपत्ति हरण कर लेता है, पत्नी का अपहरण कर लेता है, जमीन लूट लेता है और घातक हथियार उससे प्रहार करता है। आज के समय में उसको कहते हैं हम आत, आत, आतंकवादी, आतंकवादी या टेररिस्ट। तो आ, ऐसे लोगों के ऊपर अगर पुलिस दया करे कि ये इस, ये बेचारा को हम गोली मार देंगे, उसके घर भी छोटे छोटे बच्चे हैं, उसको भी पढ़ाई करनी है, हाँ तो ठीक नहीं है, हाँ, पाप लगेगा इसमें। हाँ, पुलिस है पाप का ऐसा विचार करेगी तो क्या होगा समाज का। हाँ, तो अर्जुन के जो पाप का विचार है वो ऐसा था कि इनको क्यों मारना है। हाँ, फिर अर्जुन का चौथा कारण वो बताते दुविधा, उसको स्पष्ट नहीं है कि युद्ध में कौन जीतेगा, हम जीतेंगे या वो जीतेंगे। अगर हम हमारे में से पांच भाइयों में से भी एक जीत, मर जाएगा तो फिर युद्ध में क्या क्या हम, हम उस राज्य को सुख से भोग पाएंगे? नहीं भोग पाएंगे। तो युद्ध में दोनों वस्तु हो सकती है। हम तो आए हैं युद्ध करने, जीत करने के लिए, पांच गांव में ले, पर पांच गांव की जगह पर पांचों भाई अगर नहीं रहेंगे तो फिर उस जगह पर कम से कम जिंदा है तो कुछ ना कुछ भविष्य में करेंगे। तो युद्ध में दोनों वस्तु हो सकती हैं। फिर अर्जुन का पांचवा जो कारण बताता बहुत महत्वपूर्ण है कि इससे कुल परंपरा नष्ट हो जाएगी। युद्ध में क्या जाता है, युवा लोग ही होते हैं। हाँ, अभी भी भारतीय सैनिकों में हम जाएंगे तो ज़्यादातर लोग हैं 40 के नीचे ही होंगे, हाँ, अधिकतर है यंग होते हैं। घर में है स्त्रियां, बच्चे और बूढ़े रहते हैं। तो जब युवा मर जाएंगे तो घर में बूढ़े, बच्चे और स्त्रियों को रक्षण कोई देने के लिए नहीं रहेगा। और जब स्त्रियों का रक्षण नहीं होगा तो हो सकता है कि कोई उसको लूट ले, कोई अपहरण कर ले, कोई उसके साथ बलात्कार करे। फिर ऐसी स्त्रियां जो है उससे जो संतान उत्पन्न होगी वो संस्कार से उत्पन्न नहीं है, तो ऐसे बच्चे भी कुसंस्कारी होंगे और वो आगे जाकर है उनको पता नहीं मेरे पिताजी क्या कौन है क्या है, तो आगे पिंडदान और श्राद्ध इत्यादि जो कर्म करने हो नहीं करेगा। तो उस प्रकार से समाज है पूरे पाप कर्म में चला जाएगा, क्योंकि जो कुल परंपराएं है, वंश परंपरा है, वो सब समाप्त हो जाएगी और समाज में बच्चे और स्त्रियां दूषित होने से पूरा समाज है दूषित हो जाएगा, और इसीलिए मुझे युद्ध नहीं करना चाहिए। तो अर्जुन आगे कई सालों के बाद जो आने वाले घटनाएं हैं उसका भी विचार कर रहा है। हम भी संसार में जीवन में कोई भी कार्य करते हैं तो हमें उसके शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म, तुरंत और बाद में उसकी क्या प्रतिक्रिया आएगी उसका विचार करना चाहिए, हाँ? अन्यथा जो कार्य है, और अर्जुन अपने उदाहरण से भी कि मैं जो उदाहरण एस्टेब्लिश करूंगा दूसरे लोग भी मेरे उदाहरण का ही पालन करेंगे। हाँ? लोग कहेंगे जो अर्जुन इतना अच्छा भक्त भी था तो विस्वार्थ के लिए उसने युद्ध कर लिया, हाँ, राज्य के लिए, तो दूसरे सज्जन लोग भी ऐसे ही युद्ध करते रहेंगे। हाँ, पर भगवान ने इसका भी उत्तर दिया कि बाद तो अगर तुम्हारा उदाहरण का लोग ऐसे भी समझ सकते हैं कि देखो एक धार्मिक व्यक्ति ने भी सामने जब अपने सगे संबंधी आए तब युद्ध नहीं किया, मतलब उसने जाने दिया। कोर्ट में अगर न्यायाधीश के सामने उसका बेटा खड़ा आगे खड़ा हो जाता है तो कहा कि इसका केस हम डिसमिस कर देते हैं, इसको सजा नहीं देंगे, तो ऐसा होगा। तो तुम्हारे उदाहरण को लोग इस प्रकार से भी ले सकते। तो अर्जुन के जितने भी तर्क थे उन सबका भी भगवान उत्तर देते हैं। पर अर्जुन के तर्क जब आप पहले अध्याय में पढ़ते हैं तो ऐसे लगेगा कि अर्जुन के जो कारण है बहुत अच्छे थे और बिना कारण का अर्जुन को भगवान ने युद्ध में लगा दिया। कृष्ण नहीं चाहते नहीं तो युद्ध रुक सकता था। और अंत में वो गांधारी भगवान युद्ध हो जाता है तब कहते हैं ना कि भगवान आपने नहीं चाहा इसीलिए ये सब युद्ध हुआ, आप चाहते तो युद्ध को रोक सकते थे। <laughs> तो आ, लोग समझ नहीं पाते कि भगवान ने युद्ध क्यों करवाया, क्या है इसके पीछे जो कारण है वो जानते नहीं है, इसलिए वो ऐसे सब तर्क देते हैं जिसका मूल आधार है शरीर, क्योंकि वो शरीर की चेतना में है, इसलिए प्रकृति में जो सब कार्य हो रहे हैं उसके पीछे वो जानते नहीं, कारण नहीं जानते हैं। तो गीता अगर आप समझ लेते हैं तो उसका कुछ इफेक्ट बताया गया है। भगवद गीता आप पूरी पढ़, अभी पढ़ रहे हैं, कुछ लोग आप पढ़ना शुरू करेंगे तो पूरी जब गीता पढ़ लेंगे और समझ लेते हैं तो अंत में आपको ये रिजल्ट मिलना चाहिए। क्या है? अर्जुन ने कहा नष्टो मोह, मोह जो संसार में है, हमारा मोह किस में है? मोबाइल में मोह है, पतंग में मोह है, और खाने पीने में मोह है, और खिलौने में है, खेलने कूदने में है, और किस में है? और किस में होता है मोह?
हम उसी में सुख, जिसमें सुख नहीं उसमें भी सुख लगता है, हमें लगता है कि ये सुख का कारण है। हाँ? मोह यही है, भ्रम। जिसमें सुख नहीं है उसमें भी सुख ढूंढना, और जिसमें सुख है उसमें हम समझते कि दुख है। जैसे सुबह उठना, मंगलारती करना, माला जप करना, उसमें वास्तव में आत्मा का कल्याण है, पर वो हमें दुख लगता है। तो मोह नष्ट हो जाएगा, फिर वो संसार की वस्तु से मोहित होकर भ्रमित नहीं होगा। स्मृति लब्धवा, उसको अपनी याददाश्त वापस आ जाएगी। हाँ, कभी कभी वो फिल्म में होता है ना कि किसी हीरो है उसकी याददाश्त चली जाती है, फिर वो पहचानता नहीं कि कौन मेरा दुश्मन था कौन मित्र था। हाँ, पर जब याददाश्त वापस आ जाती तब पता चल जाता है कि मुझे क्या करना है, मैं कौन हूँ। हाँ, फिर अपने कर्तव्य में लग जाता है। तो अभी हम हमारी याददाश्त भूल गए, अपने आप को क्या मान लिया कि मैं मेरे निमेश हूँ, मैं आकाश हूँ, रमेश हूँ, हाँ, और ये मेरे माता पिता है, ये मेरा घर है, ये मेरा का, काम है। हाँ, ये एक्चुअली हम हमने अपने ऊपर डाल दिया है। हाँ, हम भगवान के सनातन अंश है, उनके सेवक है, ये वास्तविक स्मृति है। वो जब याद होगा तो आप हमेशा वो याद रखेंगे और वही कार्य करेंगे। संसार के कार्य है, नाटक के रूप में मिले हैं तो हम करते रहेंगे। हाँ, पर ये भावना को कहीं भी कभी भी हम भूलेंगे नहीं। स्मृति लब्धवा मतलब स्मृति को वापस प्राप्त करना। तत्प्रसादान मयाचित, भगवान की कृपा से, भगवान की कृपा के बिना कुछ भी संभव नहीं है, पर उनकी कृपा भी तब होगी जब हम प्रयास करेंगे। हाँ, प्रयास के बिना कृपा के याचना नहीं कर, कर सकते हम। स्थितोस्मि, अब मैं स्थित हो गया हूँ, अपने जो भी स्थिति में वापस स्थिर हो गया हूँ। गत संदेह, मेरे सब संदेह दूर हो गए हैं। हाँ, काफी सारे हम आते हैं गीता पढ़ते हैं, फिर भी अभी भी हमें डाउट्स होती है, शंकाएं होती है। प्रश्न होना और डाउट मतलब एक संदेह होना दोनों अलग अलग वस्तु। प्रश्न मतलब जिज्ञासा। कई बार इतने हम डाउटफुल होते हैं कि हमें जो समझा रहे हैं उसी में डाउट होती है कि ये समझा रहे गीता ही ठीक है कि नहीं, तो तो फिर कोई समाधान नहीं हो सकता है। प्रश्न होने चाहिए कि भाई मुझे समझ में नहीं आ रहा है, कम से कम ये विश्वास होना चाहिए कि प्रभु जी समझा रहे हैं ठीक ही होगा, गीता में जो पता है ठीक ही है, पर मुझे समझ में नहीं आ रहा। पर अगर आप अथॉरिटी पर ही डाउट करते हैं तब कोई आपको समझा नहीं सकता है, क्योंकि कोई भी समझाने आएगा उसके ऊपर भी आपको शंकाएं होगी। हाँ, तो अर्जुन को प्रश्न थे और वो प्रश्नों का भगवान ने उत्तर दिया। हाँ, शुरुआत में वो कहता भी है, आज जब भगवान ने कहा कि मेरे और तेरे अनेक जन्म हुए, तब उसको डाउट हुआ कि कैसे संभव है। फिर भगवान ने उसको स्पष्ट कर दिया कि तुम्हें सब वस्तु याद नहीं है, मुझे सब वस्तु याद है। तो अर्जुन को है प्रश्न थे, ऐसे संशय नहीं थे। हाँ, गीता में भगवान कहते हैं संशयात्मा विनश्यति, जो संशय करता है वो विनाश हो, उसका विनाश हो जाता है। तो संशय नहीं होना चाहिए, प्रश्न होने चाहिए और उसका समाधान हो सकता है। तो पहले ही श्लोक में एक उदाहरण दिया गया है। हाँ, खेत में क्या होता है, खरपतवार होता है, निंदामण।
वीड्स होती हैं। आपने बहुत सारे पौधे कहीं भी लगाते हैं तो जो आपने नहीं लगाए वो ज़्यादा उगते हैं, आपने लगाया वो तो एक ही होता है, पर जो नहीं लगाए वो बहुत सारे होते हैं। तो आपने मान लीजिए कि टमाटर का पौधे लगाए तो उस खेत में क्या होना चाहिए? आदर्श से टमाटर के अलावा और कुछ होना नहीं चाहिए, बाकी जो भी उसको क्या करना है, निकाल देना है। तो ये है धर्म क्षेत्र। क्षेत्र शब्द का ही अपभ्रंश होकर खेतर बना है, क का ख कर दिया, खेतर, क्षेत्र। और बंगाल में अभी भी उसको क्ष को ख बोलते हैं, हाँ, और खत्रिय, प्रभुपाद भी कई बार बोलते हैं खत्रिय, हाँ हाँ। तो क्षेत्र का क्षेत्र और खेतर, और फिर उसका बना खेडूत। तो धर्म क्षेत्र यानी कि धर्म का खेत। तो धर्म का खेत है, उसमें क्या होना चाहिए? धर्म होना चाहिए ना, धर्म के पौधे बढ़ने चाहिए। बाकी जितने भी अधर्म के पौधे हैं उसको वो सब क्या है, खरपतवार है, उसको उखाड़ कर फेंक देना चाहिए। तो पहले ही श्लोक में प्रभुपाद जी ये उदाहरण देते हैं कि अवांछित जो खरपतवार है उसको समूल उखाड़ कर फेंक दिया जाएगा। ऊपर ऊपर से भी काट लेंगे, मूल रह जाएंगे तो वापस वो उगेंगे। तो इसलिए उसको समूल, मूल के साथ उसको निकाल कर फेंक दिया जाता है। तो यहाँ पर है कौन है खरपतवार और कौन है अच्छे पौधे इस युद्ध में, धर्म क्षेत्र में। कौरव और उनके पक्ष में जो भी है वो सब है ऐसे खरपतवार है, तो वो सब है धर्म क्षेत्र में। इसीलिए पहला शब्द व्यास देव जो शब्दों का प्रयोग भी किया है ना, धर्म क्षेत्र, कुरुक्षेत्र, तो कोई भी पुस्तक की शुरुआत का पहला शब्द महत्वपूर्ण होता है, इसलिए उन्होंने शब्द पहले रखा है धर्म। हाँ, धर्म शब्द पहले रखा, धर्म क्षेत्र शब्द पहले रखा, कुरुक्षेत्र भी पहले रख सकते थे, कुरुक्षेत्र धर्म क्षेत्र भी बन सकता है, पर उन्होंने धर्म शब्द ही पहले रखा है क्योंकि ये गीता ही बता दे कि धर्म का ही विजय होगा। तो दूसरा हमें उदाहरण यहाँ मिलता है, मतलब इस वस्तु से हम सीख सकते हैं कि अर्जुन के जितने भी युद्ध नहीं करने के बहाने थे उसका मूल कारण है देहात्म बुद्धि। हाँ, देहात्म बुद्धि किसको कहते हैं? हाँ, सुना तो नींद आ रही है। क्या नाम है?
विशाल।
हाँ, विशाल, विशाल ना, हाँ विशाल। દેહાત્મ બુદ્ધિ કોને કહેવાય?
શરીરને રિલેટેડ બધું વિચારે તે.
હે? हाँ, देहात्म बुद्धि કોને કહેવાય प्रीतेश? शब्द में ही उत्तर छुपा हुआ है, देह आत्म बुद्धि।
सारी समस्याओं का
हाँ, मैं कई बार बोल भी गया हूँ ऐसे तो। देह को ही आत्मा समझना, ऐसी बुद्धि, उसको देहात्मा बुद्धि कहते हैं। देह, शरीर, उसी को आत्मा समझना, उसी को मूल समझना, ये बुद्धि। तो अर्जुन की जितनी भी समस्याएं है उसका मूल कारण प्रभुपाद जी कहते हैं संसार में आ, कोई भी यूनिवर्सिटी है वहाँ पर ऐसा विभाग नहीं जहाँ आत्मा के बारे में पढ़ाया जाता है। आप, आपके वहाँ डिपार्टमेंट होते हैं, department of physics, department of chemistry, biology, अलग अलग विभाग होते हैं। इंजीनियरिंग में भी अलग अलग विभाग होते हैं, डिपार्टमेंट ऑफ कंप्यूटर साइंस, ऐसे वस्तुएं होते हैं। तो आपकी यूनिवर्सिटी में पारुल में इतनी है, बड़ा एमएस यूनिवर्सिटी है, वहाँ कोई विभाग है डिपार्टमेंट ऑफ सोल, आत्मा का कोई विभाग है? हाँ, हमारे मेडिकल कॉलेज में है, वहाँ पर शरीर का विभाग है, एनाटॉमी, डिपार्टमेंट ऑफ एनाटॉमी, वहाँ वो शरीर भी लटका हुआ है, पिंजरा भी लटका हुआ रहता है, और वहाँ पर वो डेड बॉडी भी होती है जिसका डिसेक्शन डॉक्टर्स करते हैं, पर आत्मा का कोई विभाग वहाँ पर भी नहीं है। तो यही मूल समस्याओं का कारण है, और इसको समझे बिना आध्यात्मिक जीवन में कोई भी आगे नहीं बढ़ सकता। हाँ? और लोग आगे बढ़ना चाहते भी है, इस बुद्धि के कारण, देहात्मक बुद्धि के कारण उनका थोड़ा मनोरंजन हो जाता है, पर वास्तव में आध्यात्मिक जीवन में आगे नहीं बढ़ते हैं। तो ये हमें समझना चाहिए। और तीसरा, अर्जुन है, अंत में कहता है, कार्पण्य दोषोपहत स्वभाव पृच्छामि त्वां धर्म सम्मूढ़ चेता यश्रेयश्चानिश्चितं ब्रूहि तन्मे शिष्येस्ते हम शाधि मां त्वां प्रपन्नम। अर्जुन की शंका कैसे दूर हुई? जब अर्जुन ने कहा मैं आपका शिष्य हूँ और आपकी शरण में आया हूँ। तो जब तक हम भगवान के शिष्य गीता के सामने हम एक शिष्य बनकर नहीं जाएंगे और समझेंगे कि भाई कृपणताओं के कारण मैं भ्रमित हो गया हूँ, मेरा मन असंतुलित है और मुझे इससे बाहर निकलना है, तब तक कोई कोई भी संसार का उपाय आपको इससे बाहर नहीं निकाल सकता है। कितने भी कोई मोटिवेशनल सेमिनार में चले जाए, काउंसलिंग करवाए और हर प्रकार की वस्तुएं करे, पर जब तक व्यक्ति देहात्म बुद्धि से शिष्य नहीं बनेगा तब तक वो इस दुखों से मुक्त नहीं हो सकता। तो इस प्रकार से तीन प्रमुख शिक्षाएं भी हमें प्राप्त होती है पहले अध्याय से। अभी आपको कोई प्रश्न है तो बता सकते हैं। आप में से कितने लोगों ने पहला अध्याय भगवद गीता का पढ़ लिया है?
जब सुबह पढ़ लिया है, बाकी शुरू नहीं किया क्यों?
सर नींद आती है, बोर हो जाता हूँ।
नहीं नहीं नहीं, आप ऐसा करो कि यहीं बैठकर पढ़ाई कीजिए।
घर में हम माला भी करता हूँ, दिमाग वहाँ वहाँ यहाँ माल दिमाग दिमाग नहीं जाता। वहाँ घर में जाता तो माला।
नहीं तो आप ऐसा करो, यहाँ पर ही बैठकर आधा घंटा गीता भी पढ़ लो हर संडे आकर, और दिन में पढ़-, पढ़ाई कीजिए, सुबह या शाम की जगह पर दिन में गीता पढ़िए, थोड़ी जोर से पढ़िए, बोलकर पढ़िए। मन में पढ़ेंगे तो नींद आने की संभावना, बोलकर पढ़ेंगे तो नहीं आएगी। चलकर भी पढ़ सकते, थोड़ा चल, जब भी नींद आए तो थोड़ा चल लीजिए, पर शुरुआत करनी होगी, उसके बिना कुछ नहीं होगा। तो पढ़ना जरूरी है।
गीता शाम को पढ़ सकते हैं?
हाँ, शाम को भी पढ़ सकते माता जी।
कोई लोग बोलते हैं कि शाम को नहीं पढ़ना है, छह बजे के बाद नहीं पढ़ना।
नहीं नहीं, कोई लोग नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। शाम को जब भोजन कम कर रहे हैं, बाकी सब कुछ कर रहे हैं, तो पढ़ा, पढ़ाई करने में क्या है। वो एक समय था कि जब है शाम को हम सो ही जाते थे सा-, आठ बजे, तब तो प्रश्न ही नहीं रहता पढ़ने का। अब तो हम रात को बारह बजे तक जागते हैं, तो फिर क्या कहा, पर गीता नहीं पढ़ेंगे तो क्या करेंगे, लोग टीवी देखेंगे, इससे अच्छा गीता पढ़ लो।
વાક યુદ્ધ એટલે?
आ, वाक युद्ध क्या अर्थ होता है? वाणी से युद्ध, किसी को गालियां देना, जोर से उनके साथ बोलना। तो खास करके गीता में आगे सत्रहवें अध्याय में बताया कि तीन प्रकार का तप है, उसमें एक वाणी का तप है, तो उसमें भी सात्विक, राजसिक और तामसिक वाणी भी होती है। सात्विक मतलब दूसरों को जो प्रिय हो, सत्य हो, ऐसे वाणी है। फिर, आ, फिर दूसरों को, को आपको क्रोध से बोलना इत्यादि जो है वो तामसिक और वगैरह है। तो वाणी का ऐसे शास्त्र प्रभुपाद उसमें लिखते हैं कि सत्यम वद प्रियम वद, सामान्य रूप से जो व्यवहार में हमें प्रिय सत्य बोलना चाहिए। कि कोई अंधा है तो उसको आप कहें सूरदास जी यहाँ पर आइए, तो उसको अच्छा लगेगा। हाँ, बाकी कोई दूसरे शब्द का प्रयोग करेंगे तो किसी अंधे को भी अंधा कहना सुनना अच्छा नहीं लगता, बराबर। नेगेटिव वस्तु किसी को भी अच्छी नहीं लगती है। तो सामान्य व्यवहार में प्रिय शब्द ही बोलने चाहे। भीष्म पिता को युधिष्ठिर महाराज ये बाणशैया पर प्रश्न पूछते हैं युधिष्ठिर महाराज कि मैं राजा हूं और मुझे तो सबको खुश रखना है, तो कुछ सीक्रेट बताइए। तो कई संसार में सबके साथ अच्छा संबंध रखने का एक ही सीक्रेट है, वो है प्रिय वाणी। उसी से तुम सबके मन को जीत सकते हो।
पर आध्यात्मिक जब ज्ञान की बात आती है तब कोई प्रिय अप्रिय वस्तु भी गुरु है हमें बोलते हैं हमारी शंकाओं को दूर करने के लिए। हाँ, हम एक वस्तु में आ सकते हैं और गुरु उनको बोलते हैं कि भाई तुम्हें अधिक नहीं सोना है, हमें पसंद नहीं है तो भी वो बोलेंगे। तो गुरु या माता पिता जो है हमारे कल्याण के लिए कभी अप्रिय वाणी का प्रयोग करे तो उसको सुनना चाहिए। अन्यथा सामान्य व्यवहार के लिए ये शिक्षा है कि जो अप्रिय सत्य है वो नहीं बोलना है, प्रिय सत्य ही बोलना है। पर जब आध्यात्मिक उन्नति की बात है, किसी का कल-, आध्यात्मिक कल्याण करना है, तब उनको पसंद ना आए वो वस्तु भी हम बोलते हैं।
कुत्ते को भी कुत्ता बोलता है तो लोग बोलते हैं इसको कुत्ता मत बोलो प्रभु जी, इसका नाम मोन्टू है।
हाँ, वाह, तो प्रभु जी का अनुभव है।
ऐसे बोले हमें, कहा माता जी ये कुत्ते को आप थोड़ा हटा दीजिए, बोले प्रभु जी उसको कुत्ता मत बोलिए, ये मोन्टू है।
<laughs> पहली बार सुना। <laughs>
तो कुत्ते को भी कुत्ता बोलना।
पसंद नहीं है। और बताइए प्रश्न, और कोई प्रश्न है तो बताइए।
प्रभु प्रभु जी हम चाहते हैं कि हम जानते हैं कि बात या कुछ काम गलत है, हम मानते हैं कि ये नहीं करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
एग्जाम्पल कोई भी हो, सपोज मैं प्रभु जी को बोलना कि ऐसा नहीं बोलना चाहिए, जानता हूँ फिर भी हम बोल देते हो, इसका क्या कारण हो सकता है?
हम्म। नहीं, श-, हम, अ, कई बार जानते हैं फिर भी कुछ वस्तु बोलते हैं या कुछ करते हैं, क्योंकि शुरुआत में हमारे मन में, क्योंकि कोई भी वस्तु की शुरुआत मन से होती है, मन से एक आवेग उत्पन्न होता है और वो आवेग में हम बह जाते हैं। पर जब व्यक्ति का मन के ऊपर नियंत्रण होगा तो उस आवेगों के ऊपर नियंत्रण उसका होगा। जैसे ब्रह्मा जी है, उनको क्रोध उत्पन्न होता है, चार, जा, सब उनके चार पुत्रों ने मना कर दिया कि हम विवाह नहीं करेंगे, हाँ? तो तुरंत उन्होंने अपने क्रोध को नियंत्रित कर लिया। तो उस प्रकार से जो आध्यात्मिक रूप से या जो भी सज्जन है या जिनको ट्रेनिंग मिली है, वो मन में उठे हुए आवेगों के ऊपर नियंत्रण कर लेता है और इसीलिए वाणी के ऊपर और कार्यों के ऊपर उसका नियंत्रण रहता है। अन्यथा, आ, व्यक्ति अनियंत्रित कार्य करता है और बाद में वो विचार करता है कि मुझे बोलना चाहिए था या नहीं करना चाहिए था, फिर उसको वापस कष्ट होगा। तो ये प्रैक्टिस जरूरी है। तो कोई भी वस्तु को अगर आपको मान लीजिए किसी को कुछ बोलने की इच्छा हो जाए, सिर्फ प्रतीक्षा करने से ही काफी वस्तुओं का समाधान हो जाएगा। मान लीजिए आपको लगेगा ये प्रभु जी को अभी मैं जाकर बोल देता हूँ, ठीक, पाँच मिनट के बाद बोले, पाँच मिनट में आपके मन में उसके बारे में और ज्यादा चिंतन हो जाएगा और आप समझ पाएँगे कि उसको बहुत अच्छ-, और अच्छे ढंग से भी किया जा सकता है। वो चाहे कोई आपका भक्त हो या भक्त भी हो, थोड़ा सा हर वस्तु में रिएक्शन करने में, प्रत्युत्तर देने में है थोड़ा समय लीजिए।
किसी का भी पत्र आए, किसी का फोन भी आए, तो तुरंत उसको मान लीजिए कुछ आपको पूछ ले तो अच्छा है उनको बोले कि मैं, मुझे थोड़ा समय दीजिए, मैं इसके ऊपर विचार करके बताता हूँ, हाँ या ना भी बोलना है या कुछ भी ऐसा आपको जहाँ पर आपको लगे कि कुछ रिएक्शन देने से हानि हो सकती है आपकी या उनको भी बुरा लग सकता है, उस वहाँ कुछ समय ले लीजिए। समय लेने से आपके पास थोड़ा चिंतन कर पाएंगे, आप दूसरे से कुछ सलाह लेनी है तो भी ले, ले पाएंगे। तो उस ऐसी परिस्थिति में तुरंत उत्तर ना दे, चाहे वाणी से या एक्शन से, मतलब कार्यों से।
प्रभु जी, इसमें जो एक आपने तर्क दिया था कि अर्जुन अपना तर्क दिया कई तरीके से जिसमें उसे अपने दृष्टिकोण में सही लग रहा था।
हाँ हाँ बराबर,
इस समय आगे ऐसा होता है कि जब भगवान खुद उसे अपना तर्क देते हैं तो उसे अपनी बात गलत मिथ्या लगने लगती है।
हाँ हम्म
इस समय जीवन कुछ ऐसा ही होता है हम मेरे लिए और हर मनुष्य के लिए कि जब वो अपनी बात रखता है, अपनी सोच रखता है, तो उसे एक तार्किक तरीके से सही लग रहा होता है।
हाँ
पर हम किस चीज को सही समझे, किसी को सुनना या न सुनना, इस चीज को कैसे?
हाँ, तो हमें हमारे तर्क सही लगते हैं, पर वो सही है कि नहीं उसको हम कैसे जानेंगे। अर्जुन को जैसे अपने तर्क बहुत सही लगे, पर वो तर्क देने के बाद भी अर्जुन कहता है कि मुझे पता नहीं है कि संसार की कौन सा उपाय है कि जो मेरे सम-, समस्या को समाधान कर सकता है, मैं आपका शिष्य हूँ। कंफ्यूजन है, उसका मतलब व्यक्ति को आवश्यकता है गुरु की। कृपणता है, जिनमें कृपणता नहीं है, मोह, मोह नहीं है, उनको तो मन में तर्क वितर्क करने का प्रश्न ही नहीं आता, वो तो सौ प्रतिशत श्योर है कि यही सही है। पर जहां भी शंकाएं उत्पन्न होती है, द्वंद्व उत्पन्न होते हैं, वहां जरूरत है उसको सुपीरियर अथॉरिटी जो है उसको कंसल्ट करने की। तो इसलिए आध्यात्मिक जीवन में विशेष करके गुरु होते हैं, या इवन भौतिक वस्तुओं में भी, आप इंजीनियर हैं, आपके ऊपर कोई सीनियर होगा, जहां पर आपको डाउट आते हैं, आप जाकर उनके साथ स्पष्टता करते हैं और फिर निर्णय, निर्णय लेते हैं। और जब उसमें निर्णय लेते हैं तब कुछ वस्तुएं होती हैं तो उसके लिए अकाउंटेबिलिटी ऊपर जो अथॉरिटी है उनकी भी बन जाती है, क्योंकि उन, उनके आदेश के अनुसार ही आपने किया। तो संसार में तो हो सकता है आपने किसी से साथ कंसल्ट किया और वो भी गलत निर्णय ले और फिर उसके लिए आपको जवाबदार ठहरा दे, क्योंकि संसार है। पर यहाँ पर आध्यात्मिक जो जीवन में है, गुरु और जो आचार्य होते हैं वो चार प्रकार की जो त्रुटियां है, मतलब हम, उससे मुक्त होते हैं, तो उनको हम समझते हैं कि भगवान ही प्रेरणा देते हैं। हम, हम जब उनको प्रश्न लेकर जाते हैं तो भगवान की प्रेरणा से ही हमें बताते हैं, तो उस पर हम विश्वास रखकर कार्य करते हैं। जैसे अर्जुन ने भी भगवान ने जो आदेश दिया उसके अनुसार कार्य किया। पहले नहीं युद्ध करना चाहता था और वो गीता सुनने के बाद तुरंत उसने युद्ध किया। और बाद में 37 साल उन्होंने शासन भी किया। तो आ, कोई ना कोई अथॉरिटी को हमें स्वीकारना होगा। तो आध्यात्मिक जो गुरु है इसीलिए जीवन में हमें आवश्यकता होती है। और मैंने कहा इसलिए संदेह, संशय नहीं होना चाहिए। जब तक आपको पता नहीं है कि कौन अथॉरिटी है तब तक वो ढूँढने का प्रयास तो कौन सही व्यक्ति है। एक बार सही आपने ढूंढ लिया फिर हर बार आप डाउट नहीं कर सकते हैं। हाँ प्रभु जी ललित गोविंद प्रभु है, अब इनके वहाँ गोल्ड मिलता है, हाँ तो उनके शोरूम है, सब उनके कस्टमर को पता है भाई ये सही दुकान है। पर हर बार जाकर वो कहेंगे कि नहीं लेबोरेटरी में जाकर हर बार आप चेक करवाओ, उनको पता है कि ये ऑथोराइज्ड है, उनके वहाँ कभी गलत होता ही नहीं है। तो कोई कस्टमर दूसरी बार चेक हर बार वो केमिकल लेबोरेटरी से नहीं कि हमें वो केमिकल टेस्ट करके करो कि सोना ही है, इसमें और कुछ मिक्स नहीं है, क्योंकि कभी भी ऐसा हुआ नहीं है, तो हम विश्वास कर सकते कि वो सही ही है। तो आ, इस प्रकार से पहले ढूंढना है, पहले जो पहली बार कस्टमर आया वो सब प्रकार का इंक्वायरी करेगा, पर एक बार जो बन गया है विश्वास जिसका हो गया फिर वो विश्वास पर चलता है। और कोई प्रश्न? हरे कृष्ण। तो यहाँ पर ठीक है, यहाँ पर कर दीजिए आपका। यहाँ पर है।